नमस्कार, मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं TV9 Bihar Jharkhand. 2 मार्च को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बेगूसराय और उसके बाद फिर औरंगाबाद में रैली हुई। इन दोनों जगह में जो रैली हुई इसमें न तो upendra kushwaha दिखे न ही chirag paswan दिखे। इसके अलावा बिहार में कल सीटों का बंटवारा होना है। इन सीटों के बंटवारे में किसका टिकट कटने वाला है, किसका टिकट बचेगा, इस विषय पर हम आज चर्चा करेंगे। इसके अलावा एक और विषय है जो सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है, वो है पवन सिंह। पवन सिंह आसनसोल से चुनाव लड़ने के लिए मना कर चुके हैं, जबकि एक दिन पहले ही उनको टिकट BJP ने दिया था। इन दोनों विषय पर बात करेंगे। हमारे साथ हैं हमारे सहयोगी executive editor Pankaj Kumar. Sir, मेरा पहला सवाल यही है कि क्या chirag paswan और upendra kushwaha एनडीए से दूरी बना रहे हैं, क्या ये दोनों अलग होंगे और क्या ये दूसरे विपक्षी पार्टी में शामिल होंगे?
देखिए अंकित, एक बात जो पिछले कुछ दिनों से काफी चर्चा में है वो ये है कि क्या chirag paswan पाला बदलने जा रहे हैं और इसके पीछे की वजह क्या है, ये चर्चा में क्यों है, एक सवाल तो ये है।
जी। जी।
और दूसरा सवाल ये है कि upendra kushwaha भी क्या पाला बदलने जा रहे हैं, क्या आरजेडी कैंप में जा रहे हैं, ये भी चर्चा जोरों पर है।
जी।
और दोनों की चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी शनिवार को बिहार गए थे, औरंगाबाद गए थे और बेगूसराय गए थे और दोनों जगहों पर प्रधानमंत्री मोदी के साथ स्टेज शेयर करते हुए दोनों नेता नहीं दिखे थे।
हम्म।
जहां तक upendra kushwaha का सवाल है तो मैं आपको पुख्ता तौर पर यह बता दूं कि upendra kushwaha औरंगाबाद में प्रधानमंत्री मोदी के साथ स्टेज शेयर करना चाह रहे थे, उस स्टेज पर दिखना चाह रहे थे, लेकिन चूंकि upendra kushwaha ना तो एमएलसी हैं ना ही एमएलए हैं, उनके पास अभी कोई ऐसा संवैधानिक पद नहीं है, इसलिए उनको वहां पर बिठाया नहीं जा सका।
जी।
ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि बिहार BJP के तरफ से जो नेता इन तमाम चीजों को कोऑर्डिनेट कर रहे थे, लगातार प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के संपर्क में थे, उनका यह कहना था कि सुरक्षा के लिहाज से जिन मापक को सामने रखा गया था, मापदंड को, उसमें upendra kushwaha कहीं फिट बैठते नहीं है।
जी।
चूंकि upendra kushwaha को काराकाट से चुनाव लड़ना है और औरंगाबाद के आसपास ही ये जगह पड़ता है, ऐसे में सवाल उठता है कि upendra kushwaha निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री मोदी के साथ तो दिखना चाहेंगे ही, लेकिन upendra kushwaha को इन वजहों से वहां जगह नहीं मिल सका, इसलिए upendra kushwaha वहां नहीं थे। इसलिए upendra kushwaha को लेकर के जो भी भ्रांतियां हैं उसमें बहुत दम नहीं है, यह मैं आपको बता दूं, क्योंकि BJP के भीतर मेरी कई नेताओं से बात हुई और साथ ही साथ upendra kushwaha की पार्टी में भी मैंने कई लोगों से बात की। उनका साफ कहना था कि नहीं, हम एनडीए में हैं, एनडीए में बने रहेंगे, हमें एनडीए से कोई दिक्कत नहीं है। और जहां तक सवाल है कि एनडीए में नहीं रहने की और क्या वजह हो सकती है, तो यह सच है कि upendra kushwaha की पार्टी तीन टिकट मांग रही है, जबकि BJP तीन टिकट देने पे विचार नहीं कर रही।
हम्म।
जहां तक मेरी जानकारी है उस हिसाब से उनको दो टिकट दिया जा सकता है, वो एक हो सकता है लेकिन तीन नहीं हो सकता, इस बात को आप जान लीजिए। तो दो टिकट मिलने की ज्यादा उम्मीद है, ज्यादा गुंजाइश है। अब कल बैठक होनी है, इसके बारे में भी हम लोग चर्चा आगे करेंगे, लेकिन मैं ये आपको बताना चाहूंगा कि इस वजह से upendra kushwaha शामिल नहीं थे।
हम्म।
अब जहां तक सवाल है chirag paswan का, निश्चित तौर पर chirag paswan का स्टेज पर नहीं होना चिंता का सबब है। चिंता का सबब इसलिए भी है क्योंकि chirag paswan सांसद हैं। चिंता का सबब इसलिए भी है क्योंकि एलजेपी रामविलास के मुखिया हैं।
हम्म।
चिंता का सबब इसलिए भी है क्योंकि एनडीए के प्रमुख घटक दल हैं। चिंता का सबब इसलिए भी है क्योंकि कहा जा रहा है कि दो नेता बिहार के जो अभी सबसे बड़े क्राउड पुलर हैं, एक नाम तेजस्वी यादव का आता है तो दूसरा नाम chirag paswan का आता है।
हम्म। युवा।
ऐसे में chirag paswan का अनुपस्थित रहना क्या मैसेज देता है? तो यह सच बात है जो मेरे सूत्र बता रहे हैं कि chirag paswan निश्चित तौर पर नाराज है, उनके अंदर नाराजगी है, उनके अंदर असमंजस की स्थिति है, वो ऊहापोह की स्थिति में है, उनको समझ में नहीं आ रहा कि किस तरीके से व्यवहार किया जाना चाहिए।
हम्म।
और सिर्फ वही असमंजस की स्थिति में नहीं है, उनकी पार्टी में भी कई ऐसे नेता हैं जो कि इस पक्ष में हैं कि हमें एनडीए में रहना चाहिए, लेकिन chirag paswan को देख करके वो भी सहमे हुए हैं, वो भी असमंजस में हैं, वो भी इस बात को मान रहे हैं कि गड़बड़ है, कुछ ना कुछ गड़बड़ चल रहा है।
हम्म।
अब आप पूछ सकते हैं कि इस गड़बड़ी की वजह क्या है, तो आप याद करिए औरंगाबाद का वो स्टेज, पशुपतिनाथ पारस मुस्कुरा रहे थे, स्टेज पर बैठे हुए थे और chirag paswan दिखाई नहीं पड़ रहे थे।
जी। हम्म। हम्म।
पशुपतिनाथ पारस और chirag paswan के बीच चाचा और भतीजे का रिश्ता है, लेकिन जब पार्टी टूटी है तो दोनों के बीच के रिश्ते कैसे हैं ये सबको पता है।
हम्म।
पहले तो एलजेपी ही थी, लोक जनशक्ति पार्टी थी, वो दो भागों में विभक्त हुई, एक पारस गुट हुआ, दूसरा चिराग गुट हुआ।
बिल्कुल।
चिराग गुट का नाम एलजेपी रामविलास है। अब सवाल उठता है सवाल यही उठता है कि आखिरकार ये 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 क्या है और chirag paswan क्या करेंगे।
जी।
मैं आपको आज भी बताना चाहूंगा कि कांग्रेस की तरफ से आज उनको इनविटेशन दिया गया कि chirag paswan आए, उनका welcome है, लेकिन क्या chirag paswan ऐसा करेंगे?
हम्म।
दरअसल chirag paswan के सामने स्थिति विकट इसलिए हो रही है कि उनको लग रहा है कि वो पांच सीट और एक राज्यसभा का सीट चाहते थे।
हम्म।
राज्यसभा का सीट तो नहीं मिल सका क्योंकि राज्यसभा के लिए सीटों का डिक्लेरेशन हो चुका है, उम्मीदवारी तय हो गई, उम्मीदवार जीत भी गए, ये रिजल्ट भी डिक्लेयर हो गया। अब chirag paswan पांच सीटों पर टकटकी लगाए बैठे हैं, पांच नहीं मिलने जा रहा है।
हम्म।
अब दिक्कत यह हो रही है कि जब jdu की एंट्री एनडीए में हो गई है तो BJP सत्रह सीटों पे लड़ेगी, jdu कम से कम पंद्रह सीट पे लड़ेगी, तो सत्रह पंद्रह बत्तीस हो जाता है, कम से कम पंद्रह, जबकि BJP देना चाह रही है दस सीट।
हम्म। जाहिर सी बात है। हाँ।
अगर दस सीट पे वो मान जाते हैं या बारह सीट पे मान जाते हैं तो, तो सब कुछ बड़े अच्छे से हो जाएगा। लेकिन मेरी जानकारी में jdu अपने तरफ से हर हालत में पंद्रह सीट तो लेगी ही लेगी, वो सोलह सीटों पे अड़ेगी कि मेरे सोलह एमपीज हैं।
हम्म। एमपी है।
अब बताइए कि सत्रह और पंद्रह मान लेते हैं बत्तीस, बत्तीस के बाद आठ सीटें बचती हैं, आठ सीटों में क्या होगा?
हम्म।
अब आ जाते हैं chirag paswan.
हम्म।
chirag paswan को BJP चार सीट देना चाह रही है और दो सीट पारस गुट को देना चाह रही है, तो बत्तीस छह अड़तीस हो जा रहा है।
हम्म। हम्म।
फिर एक upendra kushwaha बचते हैं, उनको दो सीटें दी जाती हैं तो अड़तीस दो चालीस हो जा रहा है। फिर जीतन राम मांझी को भी सीट देना है, अगर उनको सीट नहीं देंगे तो एक मंत्रालय एक्स्ट्रा देना पड़ेगा बिहार सरकार में।
हम्म।
और अभी मुकेश सहनी भी बचे हुए हैं, उनकी भी एंट्री एनडीए में होगी अंतिम अंतिम तक, ये देख लीजिएगा, क्योंकि नीतीश कुमार जिधर रहते हैं उधर ही मुकेश सहनी रहते हैं ज्यादातर समय में, इसलिए, इसलिए दिक्कतें आ रही।
हो सकती है। हम्म। ये बात।
कहा यह जा रहा है कि chirag paswan ये देख रहे हैं कि चार सीट भी मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा।
हम्म।
अगर चार से कम कर दिया जाता है तो chirag paswan पाला बदल लेंगे। ये मुझे chirag paswan गुट के एक बड़े नेता ने ये बात बताई कि अगर चार से कम सीट मिला तो किसी हालत में chirag paswan कंप्रोमाइज नहीं करेंगे।
हम्म।
हनुमान अपने राम को छोड़ करके दूसरी तरफ चला जाएगा। कलयुग है, ये संभव है। जो अपने आप को प्रधानमंत्री मोदी का हनुमान कहता है वो दूसरी तरफ जा सकते हैं, इसकी संभावना है।
विधानसभा चुनाव को रिपीट करेंगे।
इसलिए BJP को इंश्योर करना पड़ेगा कि चार सीटें उनको दिया जाए।
हम्म।
BJP अगर उन पर दबाव डालती है कि नहीं हम पांच सीट देंगे और आप और पारस जी दोनों मिलकर के तय कर लीजिए, तो उसमें चिराग नहीं मानने वाले।
हम्म।
चिराग अपने कोटे में पांच की डिमांड रखेंगे हर हालत में, किसी तरीके से चार पे मान जाएंगे, लेकिन अगर चार से कम किया जाएगा तो chirag paswan नहीं मानेंगे।
हम्म।
ये उनके कैंप से ये खबर आ रही है और बड़े नेता कह रहे हैं जो chirag paswan के बाद जो दो चार नेताओं की फौज है उनमें एक वो भी हैं, उनका ये कहना है।
हम्म।
इसलिए मैं आपसे कहना चाह रहा हूं कि chirag paswan को लेकर के निश्चित तौर पर डाउट है और जिस तरीके से पशुपतिनाथ पारस नीतीश कुमार के को पकड़ करके, जब से नीतीश कुमार एनडीए में आए, पशुपतिनाथ पारस काफी ज्यादा एक्टिव हो गए, स्टेज पे दिख रहे हैं, मंत्री के तौर पर बैठे हुए थे, हंस रहे थे, मुस्कुरा रहे थे, chirag paswan नेग्लेक्टेड फील कर रहे हैं और ये यही नेग्लिजेंस वजह है कि chirag paswan नाराज है।
हम्म। हम्म।
ऐसे में सवाल उठता है कि क्या chirag paswan पाला बदल लेंगे? तो मैंने आपको बता दिया कि कल मंथन है, बैठक है, मंत्रणा है, सीटों का डिक्लेरेशन जल्दी होगा।
जी
अगर चार से कम सीटें इनको ऑफर की जाती हैं तो chirag paswan नहीं मानेंगे। मेरे सूत्र बताते हैं कि ऐसी हालत में chirag paswan पाला बदल करके आरजेडी के कैंप में चले आएंगे। लेकिन जहां तक upendra kushwaha का सवाल है तो ऐसा बिल्कुल दिखाई नहीं पड़ता है।
बिल्कुल, सीटों का बंटवारा, और इसी पे ऐड करके एक सवाल ये है हमारा कि बिहार में सीटों को बंटवारा जो कल होना है, आखिर किसको टिकट मिल सकता है इस बार, कौन-कौन ऐसे हैं जिनका टिकट कटने की संभावना है, इस पर थोड़ा सा।
देखिए, एक बात तो बहुत साफ मैं आपको बता दूं, कई नामों की चर्चा होती थी और उन नामों में गिरिराज सिंह का भी नाम आता था।
जी। हम्म। हम्म।
मैं सबसे पहले गिरिराज सिंह का ही नाम ले रहा हूं कि उनका टिकट इस बार कटेगा, दो बार मंत्री हो चुके हैं, इस बार उनका नाम चल रहा है।
बिल्कुल।
पहले भी जब मंत्री पद से हटाने की बात होती थी तो गिरिराज सिंह का नाम आता था।
हम्म।
लेकिन आप ये देखिए कि बिहार के प्रथम दौरे में औरंगाबाद के बाद प्रधानमंत्री ने बेगूसराय चुना और गिरिराज सिंह आयोजक थे, आप इस बात को समझ लीजिए।
बिल्कुल। हाँ।
तो गिरिराज सिंह का टिकट तो नहीं कट रहा है, गिरिराज सिंह चुनाव लड़ रहे हैं और गिरिराज सिंह बेगूसराय से ही चुनाव लड़ रहे हैं, इसकी पूरी संभावना है। जिस तरीके से आयोजन में वो शामिल थे, इन्वॉल्व थे और प्रधानमंत्री की उन पर जो विशेष कृपा है, विशेष लाइकिंग है, उसका कोई जवाब नहीं है, इस बात को आप जान लीजिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये बात साफ तौर पर इशारा करता है कि गिरिराज सिंह का ना टिकट कट रहा है, बिल्कुल नहीं कट रहा है, और गिरिराज सिंह तो चुनाव बेगूसराय से ही लड़ रहे हैं, ये लगभग तय है।
हम्म।
हां, जब जेडीयू नहीं थी एनडीए में और ललन सिंह के खिलाफ उम्मीदवार खोजा जा रहा था, तब दो नामों की चर्चा थी, उनमें एक गिरिराज सिंह थे और दूसरे एक तेज तरार आईपीएस अधिकारी हैं, वो भी चुनाव चुनावी मैदान में उतरना चाहते हैं, उनका नाम विकास वैभव।
जी। हम्म।
हम्म।
जो कि चलाते हैं let's inspire Bihar. आपने देखा होगा कई बार न्यूज में, सुर्खियों में आपने उनको देखा होगा।
हाँ।
तो कहा जा रहा था कि ललन सिंह के खिलाफ कोई ऐसा कद्दावर नेता चाहिए, क्योंकि ललन सिंह को ही माना जा रहा था कि नीतीश कुमार को BJP से दूर ले जाने वाले कोई एक नेता है सबसे पहले तो वो ललन सिंह है।
हम्म। जी।
इसलिए ललन सिंह के खिलाफ कद्दावर नेता खोजा जा रहा था। चूंकि गिरिराज सिंह का घर मुंगेर संसदीय क्षेत्र में पड़ता है, इसलिए उस समय गिरिराज सिंह सबसे ऊपर चल रहे थे।
हम्म। हम्म।
यह बात और है कि गिरिराज सिंह अंदर अंदर ललन सिंह के खिलाफ चुनावी मैदान में उतरने को तैयार नहीं थे, ये मेरे सूत्र बताते हैं। लेकिन अभी की जो वर्तमान स्थिति है उस स्थिति में गिरिराज सिंह बेगूसराय से चुनाव लड़ रहे हैं, यह बात तय मानी जा रही है। और बेगूसराय में जाकर के प्रधानमंत्री मोदी ने जिस तरीके से तमाम तरह की घोषणाएं की और जिस तरीके से उन्होंने कहा कि वो क्या-क्या बिहार को सौगात देने जा रहे हैं, उससे आप समझ सकते हैं कि गिरिराज सिंह का इंपॉर्टेंस क्या है।
हम्म। बिल्कुल।
और इसकी बड़ी वजह भी है। आप इसकी पृष्ठभूमि देखेंगे तो आप तलाशेंगे कि जिस समय प्रधानमंत्री मोदी को नेतृत्व तो सौंपा जाए, जब वो गुजरात के सीएम होते थे और उनके ऊपर गुजरात दंगा चस्पा हुआ पड़ा था, लोग उनका नाम लेने से सहमते थे देश की राजनीति में, उस समय गिरिराज सिंह गिने चुने नेताओं में से एक थे जिन्होंने बिहार से बोलना शुरू कर दिया था कि अब BJP का नेतृत्व नरेंद्र मोदी को सौंप देना चाहिए।
जी। हम्म। चौदह में। हम्म। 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 बिल्कुल।
और उस समय बोलने वाले लोग बहुत कम थे BJP के भीतर भी। आपको याद होगा कि नरेंद्र मोदी बिहार पहुंचे थे और यही नीतीश कुमार ने जो एक भोज देना था उन्होंने कैंसिल कर दिया था कि नरेंद्र मोदी के साथ कैसे भोजन में शामिल होंगे, बिहार में मैसेज गलत जाएगा।
हम्म। हम्म।
और 2014 से पहले भी नीतीश कुमार ने 2013 में BJP से नाता तोड़ लिया था, आपको याद होगा।
हाँ, इसी वजह से। बिल्कुल।
लेकिन <clears throat> केंद्र मंत्रिमंडल में गिरिराज सिंह रहते हुए, नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में रहते हुए सुशील मोदी नीतीश कुमार का साथ दे रहे थे, लेकिन गिरिराज सिंह नरेंद्र मोदी का नाम जप रहे थे।
हम्म। हम्म। मोदी के साथ सही बात।
तो आप समझ सकते हैं कि इसका इनाम तो मिलेगा या नहीं मिलेगा।
ज़ाहिर सी बात है।
राजनीति में इन चीजों को याद रखा जाता है और इसीलिए इनको इनाम मिल रहा है।
बिल्कुल।
आप देखिए लगातार मंत्री हैं और अभी तो मंत्री ग्रामीण विकास मंत्रालय उनके पास है, बहुत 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 बड़ा मंत्रालय उनके पास।
हाँ। ज़ाहिर सी
तो ऐसे में उनके नाम पे इस तरह की बात करना कि उनका टिकट कट रहा है, मुझे लग रहा है ये सरासर गलत है, जो मेरी जानकारी है, ये संभव नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब आइए और किन किन का टिकट कट सकता है, चर्चा कई लोगों का है और BJP की जो लिस्ट जारी हो रही है उसमें कई लोग हैं जिनके नाम नहीं है। उत्तर प्रदेश में वरुण गांधी नहीं है, मेनका गांधी नहीं है, संघप्रिया गौतम नहीं है।
हाँ।
आप देख लीजिए कई सारे ऐसे लोग हैं जिनके नाम ही ब्रजभूषण सिंह नहीं है, उत्तर प्रदेश में नहीं।
ब्रजभूषण सिंह।
तो अब आप समझिए, अगर इन लोगों का नाम नहीं है तो बिहार में और किन किन लोगों का नाम नहीं हो सकता। तो मैंने पहले भी वीडियो में बताया कि सासाराम से छेदी पासवान नहीं होंगे, उनकी उनकी चर्चा है कि उनको बदला जाएगा।
हम्म। हम्म।
अब कौन आएगा ये देखने वाली बात होगी। कहा जा रहा है कि बक्सर से अश्विनी चौबे की चर्चा है कि वो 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 भी लंबे समय तक राजनीति में रहे, मंत्री रहे, अब उनका उम्र हो चुका हो चला है, इसलिए वो आ, उनका टिकट कट सकता है।
हाँ।
इस तरह की चर्चा। राजीव प्रताप रूडी के की चर्चा है कि उनको टिकट नहीं मिल सकता, उनके नाम की चर्चा है।
हम्म।
आप ये देख लीजिए कि क्या उनको टिकट दिया जाएगा नहीं दिया जाएगा, उनकी चर्चा है। आर के सिंह की चर्चा है, जबकि आर के सिंह के बारे में कहा जा रहा था कि आरा से पवन सिंह उतरेंगे, पर पवन सिंह को तो आसनसोल भेज दिया गया, आसनसोल से पवन सिंह ने चुनाव लड़ने से मना कर दिया।
हम्म। जी।
तो क्या आर के सिंह बचेंगे या नहीं बचेंगे, पर उनके नाम की भी बहुत चर्चा है कि आर के सिंह का भी टिकट कटेगा। तो ऐसे कई नाम हैं जिनकी चर्चा है कि इनका टिकट कट सकता है। पटना सिटी से रविशंकर प्रसाद का भी चर्चा है।
जी।
समझिए, हाई प्रोफाइल मिनिस्टर 2014 से 19 तक, और 19 के बाद भी मंत्री, और फिर नहीं रह पाए मंत्री।
हम्म।
अब क्या उनको Loksabha चुनाव लड़ाया भी जाएगा या नहीं लड़ाया जाएगा, उनकी भी चर्चा है।
हम्म।
ऐसे में आप देखेंगे कि बहुत सारे ऐसे नेता आपको मिलेंगे बिहार में, नए चेहरे जिनकी चर्चा है।
हम्म।
ये मैं आपको बता दूं, पटना साहिब से ऋतुराज सिन्हा की चर्चा है, बक्सर से एक आईपीएस हैं, यंग हैं, उनकी चर्चा है, शिवहर से एक आईआरएस ऑफिसर हैं, वर्तमान समय में सर्विंग आईआरएस ऑफिसर हैं, उनकी चर्चा है कि ये वो भी चुनाव लड़ सकते हैं।
हम्म।
ऐसे में सवाल उठता है कि कई नए चेहरों को आप देख सकते हैं इस बार चुनावी मैदान में। यहां तक कि दरभंगा से गोपाल जी ठाकुर भी नहीं हो सकते हैं, जो कि BJP से सांसद हैं, उनके जगह पे नए नेता को उतारा जा सकता है, उनके नाम की भी चर्चा है। तो सवाल यह उठता है कि इतने सारे लोग जिनकी चर्चा है, पर BJP जब सीट फाइनलाइज करेगी और BJP खुद कितने पे लड़ेगी, jdu को कितनी सीटें देगी और एलजेपी को अपने साथ जोड़े रख सकेगी, यह एक बड़ा सवाल है।
हम्म।
और मुझे लगता है इस बात का समाधान जरूर BJP का शीर्ष नेतृत्व निकालना चाहेगा, क्योंकि बिहार बहुत इंपॉर्टेंट जगह है। आपको ध्यान होगा अभी चार दिनों तक संघ प्रमुख वहां डेरा डाले हुए बैठे थे, मोहन भागवत वहां मौजूद थे, उससे पहले राजनाथ सिंह वहां गए हुए थे।
बिल्कुल। हम्म।
प्रधानमंत्री मोदी दो जगह का दौरा कर चुके हैं और छह तारीख को प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह का भी दौरा होने वाला है। तो बिहार इस लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट। और बिहार की जो 40 सीटें हैं, 40 में से 40 सीटें, मैक्सिमम सीटें कैसे निकाली जाएं, कैसे वापस पाई जाएं, कैसे जीती जाएं, क्योंकि 40 में से उनचालीस का रिकॉर्ड है। आपको याद होगा औरंगाबाद में जिस तरीके से नीतीश कुमार ने कह ही दिया कि अरे हम बीच में गायब हो गए थे <coughs> और उस पर प्रधानमंत्री अपनी हंसी रोक नहीं पाए, गवर्नर ताली बजाने लगे, हम बीच में गायब हो गए थे लेकिन हम आ गए हैं, हम तो आप ही के साथ रहेंगे, 2005 से हम आपके साथ रहे थे।
हम्म। फिर से आएगा।
तो बड़े ही भोले अंदाज में नीतीश कुमार ने सारी बातें कह दी।
हम्म।
तो इसका साफ मतलब है, और जब माला पहनाया जा रहा था तो नीतीश कुमार को जिस तरीके से प्रधानमंत्री तवज्जो दे रहे थे वो दिखाता है कि नीतीश कुमार को लेकर के प्रधानमंत्री के मोदी, प्रधानमंत्री मोदी के मन में किस तरह की लाइकिंग है।
खींच के लाए। बिल्कुल। मन के जी।
आपको यह भी बता दें कि जब नीतीश कुमार को एनडीए में लिया जा रहा था तो बिहार की लोकल इकाई जो BJP यूनिट है वो खुश नहीं थी, नहीं थी, लेकिन उनको कहा गया कि नहीं आपको उनके साथ जाना है, और यह कहा गया कि इंटरनल सर्वेज हैं वो कुछ और कह रहे हैं, हमें जरूरत है नीतीश कुमार की।
नहीं थी। बिल्कुल।
और दूसरी बात यह भी थी कि इंडिया नैरेटिव को भी तो तोड़ना था, डिमोलिश करना था कि उसका सूत्रधार ही अब हमारे तरफ आ चुका है।
हम्म।
तो इसलिए इन तमाम चीजों को आप देखेंगे और इन तमाम चीजों में chirag paswan का असहज होना बहुत स्वाभाविक है, क्योंकि chirag paswan एक मुहिम जारी रखे हुए थे, बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, बिहार को पीछे ले जाने में वो हर तरीके से कोस रहे थे नीतीश कुमार को।
हम्म।
अब पॉलिटिक्स देखें कि chirag paswan का पॉलिटिक्स क्या है, तो chirag paswan और पशुपतिनाथ पारस पार्टी के अंदर ही दोनों एक ही पार्टी से निकले हुए हैं, दो गुट बच चुका है, चाचा भतीजे के बीच में लंबी खाई बनी हुई है।
हम्म। जैसे। हम्म।
अब सवाल उठता है कि जब नीतीश कुमार की एंट्री हो जाती है तो चाचा पहलवान हो जाते हैं, क्योंकि चाचा नीतीश कुमार के सहारे ही अपनी पॉलिटिक्स को चमकाने में लगे हुए हैं।
चमका रहे।
क्योंकि यह कहा जाता है कि चाचा पारस ने पार्टी तोड़ी थी, उसमें जेडीयू की भूमिका बड़ी थी, और यह chirag paswan घूम घूम कर कह चुके हैं।
हम्म।
ऐसे में सवाल उठता है कि नीतीश कुमार का एंट्री होना, यह सबसे पहला कारण था chirag paswan का असहज होना। उसके बाद डाइस पे, स्टेज पे
हम्म।
chirag paswan का अनुपस्थित होना और नीतीश कुमार के साथ पशुपतिनाथ पारस का होना केंद्रीय मंत्री के रूप में, वो निश्चित तौर पर chirag paswan के लिए चिंता का सबब है। इसलिए chirag paswan एनडीए में अपनी भूमिका देख रहे हैं, अपनी महत्ता तलाश रहे हैं, और अगर वो कम होता दिखता है, उनकी सीटें कम होगी, तो chirag paswan बर्दाश्त नहीं करेंगे।
बिल्कुल।
इसलिए मंथन का जो दौर कल चलेगा और कल ऑलमोस्ट फाइनलाइज होगा कि कौन कहां से लड़ेगा, उसमें chirag paswan को कितनी महत्ता दी जाती है यह देखने वाली बात होगी। लेकिन chirag paswan की अनुपस्थिति के पीछे एक और एक सिर्फ वजह है, वो ये है कि chirag paswan एनडीए में अपनी महत्ता को लेकर के, अपने इंपॉर्टेंस को लेकर के, अपनी पोजीशनिंग को लेकर के सशंकित हैं, इसलिए नाराज हैं। इस बात को मैं कोई बिना लाग लपेट के कह रहा हूं कि chirag paswan नाराज हैं और chirag paswan पाला बदल सकते हैं अगर एनडीए का शीर्ष नेतृत्व तो उनको अपने साथ जोड़ने में नाकामयाब रहता है तो।
मंथन में एक चीज और नाम, क्या BJP की जो बिहार की अगली लिस्ट आने वाली है, क्या उसमें पवन सिंह का भी नाम आने वाला है? आसनसोल से तो उन्होंने मना कर दिया। अब कई चीजें ये पता चल रही हैं बाद में कि BJP ने खुद, कुछ सूत्र कह रहे हैं कि BJP ने खुद ऐसा कहा कि पवन सिंह वहां से न लड़े। दूसरे दिन उन्होंने पवन सिंह ने ट्वीट किया और कुछ लोगों का ये कहना है, जानकारों का, कि पवन सिंह की पूरी इच्छा है कि वो बिहार से चुनाव लड़े।
देखिए, पवन सिंह तो आते भोजपुर से हैं, पवन सिंह भोजपुरी स्टार है और पवन सिंह को आसनसोल से लड़ाया जा रहा था शत्रुघ्न सिन्हा, वो दूसरे बिहारी बाबू।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
पवन सिंह के साथ दिक्कत ये हो गई कि उन्होंने कुछ ऐसे गाने गाए हैं जो बंगाली वुमेन की अस्मिता के खिलाफ, उसको बड़ा मुद्दा बनाया जा सकता था।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और जिस तरीके से बाबुल सुप्रियो, जो कि पहले BJP में थे, मंत्री भी थे, लेकिन वापस उन्होंने टीएमसी ज्वाइन कर लिया, और बाबुल सुप्रियो ने जिस तरीके से इन चीजों को उजागर किया, जो BJP संदेश खाली को लेकर के लड़ रही है वहां पर, जो BJP बंगाली वुमेन की प्राइड को मुद्दा बनाई हुई है, अगर वहां पर पवन सिंह उतरते तो क्या हालत होती, आप जरा यह सोचिए।
हम्म। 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 बिल्कुल।
इसलिए पवन सिंह ने बड़ी समझदारी से अपना नाम विड्रॉ कर लिया या उनको करने कहा गया, ये ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि दिल्ली में भी कई ऐसे नेता हैं जो कह रहे हैं कि अब मैं अपना बेसिक जो मेरा कोर काम है वो करने जाऊंगा।
हम्म। हाँ। हम्म।
उसमें डॉक्टर हर्षवर्धन भी हैं।
तीस साल की राजनीति।
सोचिए, दिल्ली के इतने बड़े नेता, मुख्यमंत्री के चेहरे हुआ करते थे डॉक्टर हर्षवर्धन, उनके नेतृत्व में चुनाव भी लड़ा गया।
हम्म।
अगर मदन लाल खुराना, साहिब सिंह वर्मा के बाद कोई तीसरा व्यक्ति जो दिल्ली का, दिल्ली BJP में सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता था, वो डॉक्टर हर्षवर्धन थे।
हम्म। बिल्कुल।
उनकी जगह प्रवीण खंडेलवाल को टिकट दे दिया गया और अब वो अपना साइन बोर्ड वगैरह चमका रहे हैं, क्योंकि अब वो कहते हैं ईएनटी स्पेशलिस्ट हैं, अब वो ईयर, नोज और थ्रोट इन सब का इलाज करेंगे।
हम्म। पैसे मिल जाएंगे।
अब सवाल उठता है कि अगर इस तरह की बात है तो ऐसे तो कई नेता दिल्ली में भी हैं, तो क्या पवन सिंह भी इसलिए उन्होंने विड्रॉ किया है? मेरी जो जानकारी है वो ये है कि पवन सिंह बिहार से लड़ना चाहते हैं, पवन सिंह आरा से लड़ना चाहते हैं।
हम्म।
आरा में अगर आर के सिंह का टिकट कटता है तो पवन सिंह वहां से उम्मीदवार हो सकते हैं, क्योंकि उनकी फैन फॉलोइंग अच्छी है, वो स्टार हैं, उनको लोग पसंद करते हैं और उनके स्टारडम को BJP भुनाना चाहेगी।
हम्म।
बिहार में जगह जगह पर वो घूमेंगे भी, प्रचार भी करेंगे, अपनी सीट तो सुरक्षित करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ बिहार में अन्य सीटों पर भी क्राउड पुलर का काम करेंगे, वोट कैचर का काम करेंगे और ये BJP को मदद पहुंचाएगा।
हम्म।
पर अब देखने वाला, देखने वाली बात है कि क्या आरा आर के सिंह की जगह पवन सिंह को दी जाती है, यह देखना दिलचस्प होगा।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और क्योंकि कहते हैं ना कि बिहार राजनीति का प्रयोगशाला रहा है, यह तो सच है, चौहत्तर से जेपी आंदोलन के समय से देखा गया कि अगर देश में परिवर्तन आया है तो वो उसकी शुरुआत बिहार से होती है।
हम्म। जय हम्म। हम्म।
बिहार में 40 Loksabha सीट है, इसलिए इस लिहाज से भी देखें तो बिहार बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
आप देखेंगे बिहार में जिस तरीके से प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और राष्ट्रीय अध्यक्ष BJP के, उनका जिस तरीके का इंटरेस्ट दिखता है वो साफ बताता है कि बिहार BJP के लिए कितना इंपॉर्टेंट है और इस लिहाज से भी इंपॉर्टेंट है कि 40 Loksabha सीटें आती हैं।
हम्म।
अब आप ये पाएंगे कि 40 Loksabha सीटों में मैक्सिमम जीतना उनचालीस का रिकॉर्ड तो ये बना चुके हैं। अब ये उनचालीस के रिकॉर्ड को तोड़ देंगे, बरकरार रखेंगे, उसके आसपास रहेंगे, उसके लिए BJP हर कोशिश करेगी।
थोड़ा हम्म।
अब आपने देखा कि कल एक बड़ी सभा होती है, अप्रत्याशित भीड़ थी, क्योंकि मैंने आपको बताया कि जिस तरीके से तेजस्वी यादव क्राउड पुलर नजर आए हैं, सड़कों पे उतरे, जन विश्वास यात्रा किया, लोगों की भीड़ जैसे वो अपने तरफ खींच रहे हैं।
हम्म। हम्म।
उसी भीड़ में लालू प्रसाद ने प्रधानमंत्री मोदी के परिवार पर कटाक्ष कर दिया, हमले कर दिए।
ये
अब उसका परिणाम देखिए, आज सुबह से कई बड़े नेता BJP के एक्स पे, Twitter पे लिख रहे हैं, फलाना ठाकुर मोदी का परिवार।
मोदी पर परिवार।
अब मोदी का परिवार ट्रेंड करने लगा। मतलब एक तरफ BJP, एक तरफ प्रधानमंत्री परिवारवाद पे अटैक कर रही है और बता रही है कि इंडिया में जो भी नेता हैं वो सब परिवारवाद की उपज, उपज हैं, उनके लिए उनका अपना परिवार ही सब कुछ है।
हम्म।
लालू प्रसाद के लिए अपना परिवार सब कुछ है, क्योंकि लालू प्रसाद ने कल भरी भीड़ में रोहिणी आचार्य को भी लॉन्च कर दिया।
दूसरी तरफ BJP ये बताने की कोशिश कर रही है कि हमारे लिए परिवारवाद नहीं, परि-, प्रधानमंत्री मोदी के लिए पूरा देश ही परिवार है।
हम्म।
अब सोचिए कि लालू प्रसाद ने परिवारवाद पे आरोप किया, लगाया, कहा इनकी मां गुजरी थी, इन्होंने बाल दाढ़ी तक नहीं बनाए।
हम्म।
उस पर सुशील मोदी का जवाब आया कि ये ब-, बाल मुड़वाना ये कोई सार्वभौमिक चीज नहीं है, सबको मानना जरूरी नहीं है, बहुत जगह अलग-अलग प्रथाएं हैं।
हिंदुत्व पे सवाल हम्म। हाँ।
लेकिन लालू प्रसाद ने प्रधानमंत्री मोदी के हिंदू होने पर ही सवाल उठा दिए।
सवाल उठा दिया।
और देखिए उसका जवाब जिस तरीके से BJP ढूंढ निकालती है, क्योंकि आप याद करिए राहुल गांधी ने कह दिया था प्रधानमंत्री चोर हैं, ट्रेंड करने लगा था कि चौकीदार, मैं चौकीदार हूं, और वो जबरदस्त ट्रेंड किया था।
हम्म। चौकीदार, मैं मैं भी चौकीदार हूँ।
अभी परिवारवाद पे अटैक किया, देखिए अब सब लोग लिखना शुरू कर दिए हैं कि मैं, मैं मोदी के परिवार का हूं।
हम्म। मोदी परिवार। हम्म।
अब BJP जिस तरीके से अपने ऊपर हुए हमले को जिस हथियार से हमला किया जाता है उसी हथियार का इस्तेमाल कर बीजे विपक्ष को धाराशाही करने में अभी तक कामयाब होती दिखी है।
काउंटर। हम्म।
क्या फिर कामयाब होगी, ये एक बड़ा सवाल है।
हम्म।
क्योंकि जब जनता के बीच में यह कहा जाएगा कि लालू परिवार से लालू यादव, राबड़ी देवी, मीसा भारती, रोहिणी आचार्य, तेजस्वी यादव, तेज प्रताप यादव, कितने यादव भाई, कहा जाएगा कल की रैली में शामिल हुए थे अखिलेश यादव। एक समय ऐसा था कि उनके परिवार से 35 लोग राजनीति में थे, अलग-अलग पदों पर थे, एमपी, एमएलए, राज्यसभा, हर जगह पर थे।
हाँ। राज प्रमुख।
कहा जाएगा राहुल गांधी भी परिवारवाद की उपज है, अदरवाइज उनमें ऐसी क्या खासियत है जो वो कांग्रेस के सबसे बड़े नेता हैं।
हम्म।
इस तरह की बात BJP तो उठाती ही रही है। अब लालू प्रसाद ने जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी को घेरने की कोशिश की, उनको हिंदुत्व के सहारे ही उन पर अटैक करने की कोशिश की, उसी हथियार को इन लोगों ने अपना हथियार बना के जैसे उनकी ओर फेंका है, पूरे इंडिया अलायंस पे फेंका है। देखिए उसका जव-, जवाब क्या आता है, आज, आज एक्स पे तो ट्रेंड कर रहा है, दुनिया इसकी बात कर रही है, न्यूज चैनल पे चर्चा हो रही है, हम आप इस पर विचार विमर्श कर रहे हैं।
बिल्कुल।
तो आप समझ सकते हैं कि कैसे BJP अपने ऊपर लगे लगाए गए तमाम आरोपों का जवाब ढूंढती है और फिर जिस तरीके से विपक्ष पर हमले करती है वो BJP के लिए डिविडेंड साबित होता है, फायदेमंद साबित होता है।
हम्म।
अब क्या होगा ये देखने वाली बात होगी, लेकिन इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि बिहार बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट है। उत्तर प्रदेश में अगर मिशन 80 है तो बिहार में भी मिशन 35 तो है ही, कि 40 में 35 तो आना ही चाहिए।
बिल्कुल।
क्या BJP और उसके एलाइज इसमें सफल हो पाते हैं। और मुझे लगता है इसलिए इस काम को पूरा करने के लिए Chirag बहुत जरूरी है।
हम्म। हम्म।
इसलिए BJP कभी नहीं चाहेगी कि Chirag उसके कुनबे से बाहर चले जाए।
बिल्कुल, तो बिहार पूरे देश के चुनावी केंद्र में है, बिहार से ही शुरुआत हो रही है और सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या बिहार में एनडीए अभी तक जो अब वर्तमान में स्थिति है ये कायम रह पाएगी? क्या chirag paswan BJP के साथ रहेंगे, एनडीए के साथ रहेंगे? ये एक बड़ा सवाल है। मिलते हैं किसी अगले विषय पर।